प्रकृति गजब की ताकत है इसमें बारिश की रिमजिम फुआरों को ही लीजिए जब सही समय पर मिट्टी पर गिरें तो खेतों में किसान की मेहनत रंग लाती है लेकिन वही बारिश बेमौसम हो जाए तो फिर तबाही का मनजर दिखाती है लेकिन क्यों रहें किसान के घर के खुशियां प्रकृति पर निर्फाए जब बन सकता है वो आत्म निर्फाए किसानों को प्रकृतिक आपदाओं की वजह से फसली नुखसान होनी की स्थिती को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने 2016 में प्रधान मंतरी फसल बीमा योजना की खोशना की इस बीमा योजना का उद्देशे विभिन प्रकार की प्राकृतिक आपदाओं जैसे ओले गिरना, जल फराव, बाढ़ का आना, बादल फटना, प्राकृतिक रूप से आग लग जाना, भूस खलन, चक्रवाती तूफान, बे मौसम बारिश, फसल की बीमारिया, आकाशिय बिजली, कीटोर के हमले वगेरा से होने वाले नुकसान की स्थिती में, किसानों को वित्तिय साहता प्रदान करना है, इस बीमा योजना के अंतरगत, फसल की विभिन आवस्थाओं को शामिल किया गया है, यानि पूरे फसल जक्र का सुरक्षा कवाच, जिस दिन फसल काट क क्लेम की रकम भी मुझे असानी से मिल गई, सारा भुक्तान मेरे बैंक अकाउंट में हो गया, पर धान मंतरी फसल बीमा योजना बहुत ही लाबकारी है और इसकी प्रक्रिया बहुत ही सरल है पहली बात तो ये समझे कि अगर आप अधिसूचित फसलों की खेती करने वाले किसान हैं तो आप फसल बीमा के लिए पात रहें इसमें काश्टकार किसान और बटाईदार सहित सभी किसान शामिल हैं अनाच, दलहन, दिलहन और कुछ वार्षिक वानिजिक फसलों को पीम एफबीवाई के अंतरगत कवर किया जाता है ये दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी और कामियाफ फसल बीमा योजना है केंद्र सरकार और राज्व सरकारों के अलावा 18 बीमा कमपनिया, 540 बैंक तथा 45,000 जन सिवा केंद्र प्रधान मंत्री फसल बीमा योजना को किसानों तक पहुंचाने में कारे रत हैं इस योजना में प्रीमियम कम होने के कारां सभी सतर के किसान इसका लाब ले सकते हैं खड़ी फसलों के लिए बीमित राशी का 2 प्रतिशत प्रीमियम, रभी फसलों के लिए बीमित राशी का 1.5 प्रतिशत प्रीमियम और पाखवानी एवं वानिजिक फसलों के लिए 5 प्रतिशत प्रीमियम है देश भर के किसानों ने करिम 21,000 करोड रुपिये ही प्रीमियम के तौर पर दिये लेकिन उन्हें मुआज़व के तौर पर एक लाग करोड रुपिये से जादा मिले बंजी करण की कटाउफ दिथी हर राज में अलग-अलग तैह होती है अपने क्षेत्रों या गावों के अधिसूचित फसलों की सूची बीमित राशी एवं कटाउफ दिथी के अधिक जानकारी के लिए आप निकटतम क्रिशी अधिकारी जन सिवा किंद्र एवं बीमा कंपनी के प्रतिनिथी से संपर्ग करें www.pmfby.gov.in पर लॉग इन करके या फसल बीमा एप क्रॉप इंशुरेंस एप का उप्योग करके अपनी फसल के नामांकन के लिए आवेदन किया जा सकता है नामांकन के लिए इन दस्तावेजों की जरूरत होती है कैसे मिलेगा फसल नुकसान होने पर दावे का फुकता PMFBY योजना में बीजों की बुआई से लेकर फसल कटाई के बाद सुखाने के उद्देश से खेतों में 14 दिनों तक फैलाई जाने वाली फसलों के पूरे फसल चक्र के दौरान जोखिम के कवर को प्रदान करता है स्थानिय आपदा के कारण या अगर फसल कटाई के बाद बीमित फसलों को प्रकृतिक आपदा से नुकसान होता है तो बीमित किसान को 72 घंटे के भीतर इसकी सूचना बीमा कमपनी, बैंक या फिर राज्य सरकार के अधिकारियों या बीमा कमपनी के टोल फ्री नंबर पर देना आवशक है जो खिमों में उपजहानी का आखलन फसल कटाई प्रयोगों के अधार पर किया जाता है आपदा के कारण होए नुकसान पर किसान को बीमा कमपनी द्वारा क्लेम राशी का उचित भुकतान मिलता है क्लेम राशी का भुकतान सीधे किसान के बैंक खाते में किया जाता है शिकायत निवारन के लिए किसान बीमा कंपनी निकटतम बैंक शाखा या ब्लॉक या जिला कृशी कारियाले में संबर्क कर सकते हैं वो अपनी शिकायतों के लिए जिला और राजस्तरिय शिकायत निवारन समीती तक भी पहुं सकते हैं दरसल पहले सभी रिणी किसान जो बैंकों या वित्तिय संस्थानों से मौसमी क्रिशी रिण या केसी सी का लाब उठा रहे थे उन्हें अनिवारे रूप से इस योजना में शामिल किया जाता था लेकिन फरवरी 2020 में किसानों के हित में नामांकन प्रक्रिया में एक बड़ा बदलाव करते हुए अब इस योजना को सभी किसानों के लिए स्वेचिक कर दिया गया है प्रधान मंत्री फसल बीमा योजना किसानों को उनकी मेहनस से उगाई फसल को सुरक्षित करके देश को आत्म निर्भर बनाने की दिशा में एहन कदम सावित हो रही है जब किसान बढ़ेगा प्रकृती निर्भरता से आत्म निर्भरता की ओड़ तभी तो बनता है आत्म निर्भर राश्ट